नमस्कार, मैं JVN डॉक्टर चित्रा, हिंदी विवाग से, आज आपके सामने प्रस्तूत कर रहे हूं विशयर रितिकाल की विशेष्टा, जिसका अध्यन हम हिंदी साहिते के इतिहास के अंद्रगत करते हैं. रितिकाल की परिश्टियां और नाइक नाइक का भेद का जो वैचित्ते, पूर्ण, चित्रन इस काली कविता में मिलता है, वह ततकालीन परिश्टियों का प्रतिविम्ब है. राजनीतिक परिश्टियां और अरिंग्जेप की धार में कटरता नादिर्शा और एमस्षा अबदाली के कतले आम और निस्पंश्टा की गटनाई भी इस काल में गटित हुए. अंग्रेजों की कूट निति चालों और कुचालों का जाल भी इसीव में पनपा, छोटे-छोटे राज्यों, रजवाडों, सरदार सामनतों का इस विपत्ति से अंग्रेज शार्षकों की अधिन्ता सुईकार कर, आंक मूंद कर, दरबारी विलासिता में मस्त जीवन वैती करने की कहाने भी इस काल की कहाने हैं, इस काल के कभी इन विलासी रजवाडों के दरबारों में रहकर आश्यदाताओं को विलासिता में सुरा के प्याले पिला रहे थे, राजमहलों में नाच रंग तथा मदीरा पान का ही बोल वाला था, सुरा सुराही और सुन्दरी के र समालिक दुष्ट्री से ये काल घोर अधिपतन का यूग रहा, यह सामंतवादी युक्त था, जो सामंतवाद की अपने सभी दोशों से युक्त था, नीचे वालों को ये मात्र अपनी संपत्ती मानते थे, जिनका अर्स्तित्र केवल उनके लिए, उनकी सेवा के लिए ही था, नारी को अपनी संपत्ती मानकर उसका भोग, इनके जीवन का मूल मंत्र हो गया था, सुरा और सुन्दरी, राजा और प्रजा के उपास्त विशे हो गये थे, नयतिक मूल्यों का पूर्टा अभाव था, चिकेचसा, सिक्षा और संपत्ती रक्षा का कोई प्रबंद ना था धर्मस्तान, ब्रस्टाचार और पापाचार के केंद बन गए थे, हिंदू अपने अरादे रामकिष्न का अतिशर शिंगार ही नहीं करते थे, बलकि उनकी लीलाओं में अपने विलासे जीवन की संगती खोजने लगे थे, रूनिवारिता के अत्यदिक पढ़ जाने से, की वास्तविक्ता से दूर पड़ गए, कर्ण और अचार का स्थान अंध विश्वास ने ले लिया, साहित्य और कला, साहित्य और कला के दिश्ट्री से यह है युग काफी सिम्रद रहा, ललित कलाओं में चित्र कला, स्थापत्य और संगीत कला का पोशन राज महलों में संगीत शास्त्र पर कुछ पर्मानी क्रंथ लेखे गए, अलंकार प्रिये विलासी राजा और बार्शों की अविरूची से अत्यरी प्रवावित होने के कारण तथा कल्पना परक वैविद्य की न्यूइंता के कारण कला की सीमाओं से दूर पड़ गए रितिकाल की प्रिवतिया, रितिकाल की विशेष्टा है, हिंदी साहित्य का अत्तर मद्देकाल रितिकाल के नाम से पकारा जाता है इस समय के शाशक साहित्य प्रेम कावे प्रेम तथा मरोरंचन के लिए कवियों को आश्र देने लगे थे कवियों का मुख्य धे आश्र दाताओं का मरोरंचन हो गया था तुकि कवी चांदी के चन टुकडो पर अपनी कला के राज दरवारों में गिर्वी रख चुका था इस काल के कवीयों में स्वेंतता आसुखी और परिहित का अभाव था राम और किष्ण की लिलाओं की ओड में कवी गन शिंगार वर्णन, रितु वर्णन, नक्षिक वर्णन आदी पर कविता लिखकर आचारेतत्व और पंडित्ते प्मूर की होड में लगे हुए थे कवीयों ने कलापक्ष में ही कुछ अधिक चमतकार और नविंता लाने का प्रयास किया रितिका आर्थ शैली है चुकि इन कवीयों ने कावे शैली की इस विशिष्ट पदिती का विकास किया इसलिए इस काल को रितिकाल कहा जाता है इस काल में अलंकार, रस, नाइका, भेद, नक्षिक वर्णन, चन, आदी, काव्यांगों पर प्रचू रचना हुई है अन्य विशेष्टना इस प्रकार है लोकेक शिंगालकता इस काल के कवीयों का मुख्य कावे रस सिंगालरस है नाइकाउंड का नक्षिक वर्णन और कटाक्ष वर्णन ही इनका लखशे रहा है इसी कारण इस कावे का वर्णन विश्यप अधिक विस्तार नहीं पा सका नारी को केवल भोग्या के रूप में देखा गया वै ना किसी की पुत्री थी, ना किसी की माता नाइकावेद इन कवियों की लेकनी से नाइकावेद सुन्दर वर्णन प्रकाश में आया है बेद वर्णन अत्यदिक उत्तेजक और कामुक भी है लक्षन ग्रन्तों का निर्मान इन काल के कवियों को लक्षन गृंत लिखकर आचारयों का भी कार्य करना पड़ा, किन्तु दोनों कार्यों में एक भी कार्य अच्छे तरह नहीं संपन हो सका इस काल के कुछ कवियों ने लक्षन लिखकर स्वारचित उधारन प्रसुत किये, इसमें भूषन देव आदी मुखे हैं, दूसरे प्रकार के कवियों में बिहारी प्रमुख हैं, जिनने केवल उधारन प्रसुत किये इस काल के कवियों को अलंकार प्रीये थे वे मानते थे बूषन बिना नसोई कविता बनिता मित इस दृष्टी से इन कवियों ने अपनी कविता कामिनी को अलंकार से खूब सजाया है अगली विशेषता है ब्रज भाषा इस काल की साहितिक भाषा है जो कोमलता और मदुरता की दिष्टी से सर्व परी है इसी कारण मुसल्मान कवियों ने भी इसी भाषा को स्विकार किया है इसमें अगली विश्रिष्टा है मुक्तक कवी प्रिती काल में प्रबंध कावे लिखने का प्रचलन नहीं रह गया है सभी कवियों ने मुक्तक कावे शैली को अपनाया है शिंगार वर्णन के लिए यह शैली सरवादी को प्यूक्त है इन कवियों ने दोहा सो उठा कवीता में अपनी भावनाओं का प्रकाशन किया है साथ ही प्रितिकालिन साइते में भावपक्ष की तुल्नाओं में कलापक्ष की प्रधानता है वह अपनी रचनाओं में कावे के कलापक्ष को इतने अगराई हो गये थे कि बावपक्ष्री और उतना ध्यान नहीं दिया गया कलापक्ष को सबल बनाने के लिए इन कवियों ने चित्र योजना, अलंकाल योजना, नाद योजना थता, चंद योजना को महत्व दिया वीर रसका प्रवाद, आधिकाल की वीर धारा जो बक्तिकाल में समाप्त हो गई थी, रितिकाल में उन्हा उसका उत्थान हुआ बूशन जैसे कभियों ने वीर धारा को राश्चेता की ओर मोड दिया ऐसे अतियासे कुर्शों को चारित्रिक बनाएं गया और जिन पर हिंदु जाती और धर्म की रक्षा का भार था इसकर शुरूप में हम कह सकते हैं कि वीर धिकाल की शिंगारिक्ता और विलास की प्रवर्ति जनता के समक्ष कोई आधाश प्रस्तुत ना कर जगी बावपक्ष के द्रिष्टी से यह कावे अधिक सम्रिद है डॉक्टर भागीरत मिश्र के शब्दों में इस दारा के कभी ने जीवन के लिए अद्मे वासना जागरित कर दी है सौंदर्य नगूती और सुरुची की सुका मार सुकसोटी प्रदान की है केवल के चतावनी एक कावे के सम्मंद में दी जा सकती है वह यह कि इसे उसे चुने हुए रूप में पढ़ना आधिक शेकर है धन्यवाद प्रौफ में यह सकती है